Hello guys, welcome back to my YouTube channel safety management study. Guys, आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है types of safety training. आज हम जानेंगे Safety Training कितने तरह के होते हैं, इसके टाइप्स कितने होते हैं, तो आइए जानते हैं। Safety Training के टाइप्स कितने हैं, ये कितने प्रकार के हैं, ये किसी भी स्टैंडर्ड में मेंशन नहीं किया गया है। अलग अलग कंपनीज अपने अकॉर्डिंग Safety Training provide कराती हैं, लेकिन एज ए सेफ्टी ऑफिसर हमें पता होना चाहिए कि कौन से Safety Training इंपॉर्टेंट है जो कि हमें अपने वर्कर्स को, एम्प्लॉयज़ को प्रोवाइड कराना है। तो उसी के बारे में हम जानेंगे, तो आइए जानते हैं। इस वीडियो के माध्यम से total six types of safety training के बारे में जानेंगे, जिसमें सबसे पहला है सेफ्टी इंडक्शन। सेफ्टी इंडक्शन एक ऐसा ट्रेनिंग है जो कि नए एम्प्लॉयज़ के लिए होता है। जैसे कोई नया वर्कर आ रहा है, कोई नया स्टाफ आ रहा है या कोई विजिटर आ रहा है, उसे ये ट्रेनिंग दिया जाता है। जितने भी नए वर्कर या नए स्टाफ कंपनी ज्वाइन करते हैं, उनको कंपनी के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता है। कंपनी में क्या क्या एक्टिविटी चल रही है, उनके वर्क प्लेस पे क्या क्या हैजर्ड्स हैं, क्या क्या रिस्क, उनको पता नहीं होता है। तो ये ट्रेनिंग उन्हीं के लिए होता है। इस ट्रेनिंग के क्या क्या कंटेंट्स होते हैं, इसमें क्या क्या बताए जाते हैं, देख लेते हैं। सबसे पहला है, जो भी वर्क प्लेस पे साइट पे एक्टिविटी चल रही है उसमें क्या हैजर्ड है, क्या रिस्क है, ये बताया जाता है। कंपनी की पॉलिसी क्या है, वेलफेयर फैसिलिटीज़ में क्या क्या है। नेक्स्ट, इमरजेंसी के बारे में, जब भी कभी इमरजेंसी हो तो कैसे आपको रिस्पॉन्ड करना है, असेंबली पॉइंट क्या होता है, अगर उसमें अलार्म सिस्टम है उसके बारे में बताया जाता है। नेक्स्ट है फायर सेफ्टी, फायर के लिए क्या क्या इक्विपमेंट्स है साइट पे, कैसे यूज़ करना है। नेक्स्ट है पीपीज, कौन कौन से पीपीज आपको यूज़ करने हैं, कौन कौन से जॉब में। तो ये सारी चीज़ें आपको बताई जाती है सेफ्टी इंडक्शन ट्रेनिंग में। नेक्स्ट है टूल बॉक्स टॉक, ये भी एक ट्रेनिंग है। ये उन वर्कर को, स्टाफ को दिया जाता है जो डेली जॉब में इन्वॉल्व है साइट पे। इस ट्रेनिंग में क्या क्या कंटेंट होते हैं, सबसे पहला है जो भी आपका करंट जॉब चल रहा है, जैसे मान लो एक्सकैवेशन चल रहा है, वर्क एट हाइट चल रहा है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं इस ट्रेनिंग में। अगर कोई भी प्रीवियस वायलेशन हुआ है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। कोई भी अगर सेफ्टी अपडेट देना है, कोई भी नोटिस देना है, कोई इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना है तो टूल बॉक्स टॉक में आप प्रोवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट है ऑन जॉब Safety Training. ये भी एक ट्रेनिंग है जो कि साइट पे ही प्रोवाइड किया जाता है। ये कब? जब भी कोई सेफ्टी वायलेशन होता है तब। सपोज आपके साइट पे वर्क एट हाइट का काम चल रहा है, वर्क चल रहा है, उसमें कुछ वर्कर्स हैं जो कि डेली वायलेशन करते हैं, सेम वायलेशन डेली करते जा रहे हैं, तो उनके लिए ट्रेनिंग है जो कि आप साइट में ही दे सकते हैं। तो इस ट्रेनिंग में आप क्या क्या बता सकते हैं? सबसे पहले रिजल्ट ऑफ वायलेशन, जो भी वायलेशन कर रहे हैं उससे क्या हो सकता है उनके बारे में उनको अवेयर कर सकते हैं। अनसेफ एक्ट बता सकते हैं, अनसेफ कंडीशन बता सकते हैं, जो भी वर्क कर रहे हैं उसमें क्या क्या हैजर्ड्स है, उनसे क्या आपको नुकसान हो सकता है, ये सब बता सकते हैं। मतलब उनको ऐसे मोटिवेट करना है कि वो इस तरीके के वायलेशन दोबारा ना करें। नेक्स्ट है जॉब स्पेसिफिक ट्रेनिंग। ये Safety Training सभी एम्प्लॉयज़ के लिए होता है, वर्कर और स्टाफ हो सभी के लिए होता है।
जॉब स्पेसिफिक मतलब किसी एक खास काम के बारे में ट्रेनिंग देना। सपोज आपके कुछ वर्कर्स केवल हाइट पे काम करते हैं, उनको वर्क एट हाइट का ट्रेनिंग आप दे सकते हैं। अगर जो वर्कर कन्फाइंड स्पेस में इन्वॉल्व उनको कन्फाइंड स्पेस के बारे में बता सकते हैं। अगर कोई हॉट वर्क गैंग है उसको हॉट वर्क के बारे में बता सकते हैं। तो किसी एक स्पेसिफिक अगर टॉपिक पे किसी जॉब पे डिस्कस कर रहे हैं तो जॉब स्पेसिफिक ट्रेनिंग होता है वो। नेक्स्ट है थर्ड पार्टी Safety Training. ये भी सभी इंप्लॉयज़ के लिए होता है, वर्कर हो या स्टाफ हो। इस ट्रेनिंग के लिए आप थर्ड पार्टी को हायर करते हैं जो कि सर्टिफाइड होता है, एक्सपर्ट होता है ट्रेनिंग के लिए। अलग अलग सब्जेक्ट पे आप ट्रेनिंग करा सकते हैं, जैसे कि work at height, confined space, first aid, fire safety. तो ये थर्ड पार्टी द्वारा कराया जाता है, इसके लिए हम इसे थर्ड पार्टी Safety Training बोलते हैं। नेक्स्ट है रिफ्रेशर ट्रेनिंग। रिफ्रेशर ट्रेनिंग भी सभी इंप्लॉयज़ के लिए होता है। जैसे मान लो कोई भी ट्रेनिंग है, अगर उसका वैलिडिटी खत्म हो गया है, जैसे मान लो वर्क एट हाइट का ट्रेनिंग है, अगर सिक्स मंथ चलने वाला है तो आफ्टर सिक्स मंथ दोबारा ट्रेनिंग के लिए रिफ्रेशर ट्रेनिंग करते हैं, उस ट्रेनिंग को रिफ्रेश करते हैं तो ट्रेनिंग का जो वैलिडिटी है बढ़ जाता है। तो ये थे six type of safety trainings जो कि कंपनी द्वारा प्रोवाइड किया जाता है अपने वर्कर्स को और स्टाफ्स को।